धारमिक्स थालों पर लाउड स्पीकर को लेकर यूपी के managre ला अदीकी आधित दिनाने फिर सख्त हो गए हैं presenter kanske सीम योगी ने धारमिक्स थालों से लाउड स्पीकर को तुरंट हटाने के निर्देश्टिये हैं उन्होंने कहा कि धार्मिक्स थालों पर उन्हें लाउड स्पीकर कतई स्वीकारे नहीं। CM योगी ने अधिकारियों से ये भी कहा कि अभियान चला कर धार मिक्स थलों पर लगें लाउड स्पीकर की ध्वनी पहले की भाती मानक के अंदरूम नियंत्रित कराई जाए। यूपी में कानोन व्यवस्था पर हुई अहम बैठक में मुख्यमंत्री योगी अधितिनाज ने कहा कि जब वे कई जिलों के दौरे पर थे तुन्हें कई पूजास थलों पर फिर से लाउड स्पीकर लगे मिले। जबकि पहले चलाये गए अभियान में सभी लाउड स्पीक हटा दिये गए थे उन्होंने अधिकारियों को इन लाउड स्पीकर को तुरंत हटाने को कहा है कि कुछ समय पहले समवाद के माध्यम से धर्म स्थलों से लाउड स्पीकर हटाये जाने की अभुदपुर्म करवाई हुई थी लेकिन अब सीम योगी ने कई जिलों में दौर बात को सुनिश्चित करें कि ध्वनी प्रदोशन पर सकती से रोक लगे और सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन का भी पालन हो उन्होंने अधिकारियों से बांगलिक कारेक्रमों से पहले डेजे और म्योजिक सिस्टम संचालकों से बात करने के लिए कहा है ताकि वे इस गा के यूपी के सभी धार्मिक स्थलों पर से लाउड स्पीकर हटवा दिये थे और धार्मिक स्थलों को यादेश दिया था कि लाउड स्पीकर की आवास धार्मिक स्थल के परिसर से बाहर ना जाए इसी क्रम में सीम योगी ने सबसे पहले गोरकनात मंदिर की लाउड स्पीक प्रकार की आवाज को धीमी करने का निर्देश दिया था। साथी उन्हें बाजार, सडकों और अन्य सर्वजिनिक स्थलों से भी हटा दिया गया था। लेकिन यह सुनिष्ष्ट किया जारा चाहिए कि इस प्रकार की आवाज उस धार्मिक परिसर से बाहर न जाए। इस निर्देश के बाद पूरे प्रदेश में मंदिर, मस्जिद और अन्य धार्मिक स्थलों में इस निर्देश का पालन किया गया। CM के निर्देश के बाद पूरे प्रदेश में मस्जिद, मंदिर और अन्य धार्मिक स्थालों पर इसका पालन किया गया। उनके इस प्रयास के बाद राज्य में करीब एक लाग से अधिक लाउड स्पीकर उटारे गये थे। टाइमस नावन भारत जिजिटल की रिपोर्ट